पति पत्नी बेट पर लेटे थे लेकिन दोनों बड़ी देर तक चूप रहे इस पर पत्नी ने सोचा ये मुझसे बात क्यों नहीं कर रहे हैं? क्या किसी दूसरी औरत के बारे में सोच रहे हैं? क्या बाहर इनका रफ्यार है? मैं आप और पहला नहीं रहूंगी? क्या आप सच मुझ मेरे चहरे पर जुर्या आने लगी है? क्या आप उम्र मुझ पर हावी हो रही है? क्या आप मैं उन्हें लुभान ही पा रही हूँ? क्या मैं जादा ही मोटी हो गई हूँ? क्या बे मुझसे नाराज है? मैं उन्हें ठकान की कारण रात को माना कर देता हूँ इसलिए वे मुझे नराज से और पहल नहीं करना चाते पत्नी की सोच और गंबिर हो गई वो सोचने लगी मुझे बच्चों को सुभ़ जल्दी स्कूल के लिए तैयार करना होता है और फिर घर के काम भी तो देर रात तक खतम होते है इसलिए कभी मैं उन्हें मना कर देती हूँ लेकिन मेरी परिशनी कौन समझ देगा बस हर बार इनकी बात मानो तो ये खुश रहेगा बरना बात भी नहीं करेंगे पत्नी को पुरने बातों याद आने लगी पहले कभी ऐसा कुछ लगा नहीं कि ये दूसरे के चक्कर में फस गया है लेकिन अगर मेरी काया आप पहले के तरह नहीं रहे गई है तो हो सकता है कि इनके आफिस में किसी औरत ने इन पर डोरे डाले है और ये उसके चकर में आ गया हो पूरुष का क्या है वो तो बाहर कुछ भी कर सकते हैं इस तरी के लिए तो घर का काम, बच्चे समालना, उनके स्कूल की जिम्मेदारी और भी कई काम इस पर अगर रात को यह मना कर देते एक के बाद एक ख्याल पखे के मिल में आ रहे थे और बहुत सारी संखावों से उसका दिल बैठा जा रहा था दूसरी तरह, दूसरी तरह पती सोच में डुबा था कि धूनी को भी अकल नहीं है आख्रियोगा रोविंद्र जाद्य जासे यह क्या कर गादा तो दोस्तों अगर आपका पार्टनर चुप चापने तो गलत मत सोचो हार भक्त पती गलत नहीं होते और हाँ मेरी चैनल को लाइक, श्याट, सब्सक्राइब जरू करने